Hey everyone, welcome back to the video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ऑर्गेनिक कंपोनेंट ऑफ protoplasm के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था इनऑर्गेनिक कंपोनेंट ऑफ protoplasm, जिसमें हमने मिनरल और वाटर को डिस्कस किया था। आज हम पढ़ने वाले हैं ऑर्गेनिक कंपोनेंट ऑफ protoplasm, जिसमें हम carbohydrate को सबसे पहले डिस्कस करेंगे, उसके बाद lipid and then protein and then nucleic acid. ठीक है, तो सबसे पहले इस वीडियो में हम carbohydrate को ही डिस्कस करने वाले हैं कि carbohydrate क्या होता है और किस तरीके से इसका क्लासिफिकेशन हुआ है। तो carbohydrate जो है वो क्या है, एक तरीके का ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है जिसके अंदर hydrogen, carbon and oxygen present है। या हम ये बोल सकते हैं कि जो carbohydrate है वो किससे मिलकर के बना है, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है उसका जो रेशियो है सेम वाटर की तरह प्रेजेंट रहता है carbohydrate में भी। वाटर में कितना रेशियो प्रेजेंट होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, two ratio one, two hydrogen and one oxygen. Same ratio carbohydrate में भी प्रेजेंट रहता है टू रेशियो वन। ठीक है, अगर हम बात करें फंक्शनल ग्रुप की तो उसमें दो फंक्शनल ग्रुप है, aldehyde and ketone. Aldehyde carbon double bond oxygen और कार्बन सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन इसके अंदर प्रेजेंट है, और कीटोन में carbon double bond oxygen present है और दोनों ही तरफ कार्बन प्रेजेंट है। ठीक है, तो ये एल्डिहाइड ग्रुप है, ये कीटोन ग्रुप है। तो दो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट रहते हैं carbohydrate के अंदर। ठीक है, कौन कौन से, एल्डिहाइड एंड कीटोन। ठीक है, अब हम बात करते हैं monosaccharide. तो शुगर के बेसिस पे जो carbohydrate है उनको तीन तरीके से क्लासिफिकेशन किया गया है उनका। कौन कौन से, जैसे हम बात करें monosaccharide, oligosaccharide एंड polysaccharide. तो सबसे पहले हम monosaccharide को पढ़ेंगे, उसके बाद oligosaccharides और उसके बाद polysaccharide. तो जो monosaccharide है आप नाम से समझ सकते हो, मोनो मतलब वन, सैकेराइड मतलब शुगर, यानी वन शुगर इसके अंदर प्रेजेंट है। ठीक है, it is that type of carbohydrate which can not be further hydrolyse into simpler form. ये किस तरीके का carbohydrate है जिसको फर्दर आप हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते, मतलब इसका ब्रेकडाउन फर्दर पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये सबसे सिंपलर फॉर्म होता है carbohydrate का, जिसको हम मोनोमर भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो monosaccharide क्या है, सबसे सिंपलर फॉर्म होता है carbohydrate का, जिसको हम फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते, यानी कि इसका फर्दर ब्रेक डाउन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल की। एग्जाम्पल अगर देखो monosaccharide का तो ग्लूकोज, फ्रक्टोज एंड गैलेक्टोज इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट जो monosaccharide है इसका फर्दर क्लासिफिकेशन हुआ है on the basis of carbon atom. किस तरीके से कि इसमें कितने कार्बन एटम प्रेजेंट है उसके बेसिस पे भी फर्दर क्लासिफिकेशन हुआ है। जैसे कि हम ट्रायो शुगर की बात करें तो इसमें तीन कार्बन एटम प्रेजेंट है, टेट्रोज में फोर कार्बन एटम प्रेजेंट है, पेंटोज में फाइव कार्बन एटम प्रेजेंट है, हेक्सोज में सिक्स कार्बन एटम प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, ट्रायो शुगर में थ्री कार्बन एटम, टेट्रोज शुगर में four carbon atom, pentose sugar में five carbon atom and hexose sugar में सिक्स कार्बन एटम प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल अगर हम देखें ट्रायोज का ग्लिसरल्डिहाइड, टेट्रोज का थ्रायोज, पेंटोज का राइबोज, हेक्सोज का ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, जो अभी हमने ऊपर लिखे हैं, ठीक है। तो ये है एग्जाम्पल कुछ, ठीक है। अगर हम बात करें फंक्शनल ग्रुप को, जैसे हमने अभी डिस्कस किया था, तो यहाँ पे देखिए आप कीटोन ग्रुप प्रेजेंट है फ्रक्टोज के अंदर, ठीक है। ये ग्रुप क्या है, ये कीटोनिक ग्रुप है। ये आपने अभी डिस्कस किया था ये वाला ग्रुप एल्डिहाइड, तो ये ग्रुप प्रेजेंट है ग्लूकोज के अंदर, ठीक है। तो फ्रक्टोज और ग्लूकोज में अभी हमने देखा कि किस तरीके से फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट रहते हैं, यानी कि कार्बोहाइड्रेट के अंदर दो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, एल्डिहाइड एंड कीटोन। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं monosaccharide की। तो ये स्वीट होते हैं टेस्ट में और वाटर में सोल्यूबल होते हैं और एक तरीके से क्या है, एनर्जी सोर्स होते हैं। तो तीन प्रॉपर्टी आप लर्न कर सकते हो monosaccharide की। स्वीट होते हैं टेस्ट में, वाटर में सोल्यूबल होते हैं और एनर्जी सोर्स होते हैं, ठीक है। तो ये हमने डिस्कस किया monosaccharide के बारे में। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं ओलिगोसैकेराइड एंड polysaccharide के बारे में, आप इसको नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं oligosaccharides के बारे में। ओलिगो जो टर्म है उसका मतलब होता है फ्यू सैकेराइड, यानी कि शुगर, यानी कि यहाँ पे जो है फ्यू शुगर प्रेजेंट रहते हैं। They made of two to ten monosaccharide, they can be further hydrolyse. इसमें two to ten monosaccharide present रहते हैं और इसको हम हाइड्रोलाइज कर सकते हैं, यानी कि ब्रेक डाउन कर सकते हैं, इसको सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है oligosaccharides को, क्योंकि इसमें two to ten monosaccharide present रहते हैं। तो इसको हम सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो हम monosaccharide को नहीं कर सकते क्योंकि वो खुद में ही एक सिंपलर फॉर्म होता है। अब जो oligosaccharides है उसमें एक इंपॉर्टेंट टाइप आता है डाइसैकेराइड, ठीक है। It is most important oligosaccharide consist of two monosaccharide. Disaccharide में कितने monosaccharide प्रेजेंट हैं? टू monosaccharide इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। डाई यानी टू, ठीक है, टू monosaccharide डाइसैकेराइड के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं डाइसैकेराइड के, माल्टोज, लैक्टोज, सुक्रोज, ये तीनों के तीनों डाइसैकेराइड के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। माल्टोज हमें कहाँ देखने को मिलता है? फ्रूट्स के अंदर प्रेजेंट रहता है। लैक्टोज मिल्क में प्रेजेंट रहता है, सुक्रोज शुगर कैन में प्रेजेंट रहता है, ठीक है। अब हम देखते हैं इनका फॉर्मेशन किस तरीके से हुआ है माल्टोज का, लैक्टोज का और सुक्रोज का। ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज मिलकर के बनाते हैं माल्टोज और वाटर रिलीज हो रहा है। ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज मिलकर के बनाते हैं लैक्टोज और यहाँ पे वाटर रिलीज हो रहा है। ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज मिलकर के बनाता है सुक्रोज और वाटर रिलीज होता है। तीनों में ही ग्लूकोज प्रेजेंट है। अगर ग्लूकोज ग्लूकोज के साथ में मिलता है तो क्या बनता है, माल्टोज और वाटर रिलीज हो रहा है। ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज मिलकर के क्या बनाते हैं, लैक्टोज और वाटर रिलीज हो रहा है। ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज मिलकर क्या बनाते हैं, सुक्रोज और वाटर रिलीज हो रहा है। ये जो प्रोसेस है किसके थ्रू होता है, ये ये प्रोसेस कहलाता है एक तरीके से हम डिहाइड्रेशन और condensation, through process of dehydration and condensation ये प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। हमने इसको डिहाइड्रेशन क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे वाटर जो है रिलीज हो रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर हम देखते हैं दो शुगर यहाँ पे आपस में मिल रही हैं और यहाँ पे क्या होगा, वाटर रिलीज हो जाएगा, वाटर यहाँ पे रिलीज हो जाएगा और फर्दर यहाँ पे क्या बन रहा है, एक तरीके से डाइसेकेराइड बन रहा है क्योंकि अलग अलग monosaccharide यहाँ पे प्रेजेंट है। ये जो बॉन्ड आपको दिखाई दे रहा है, ये बॉन्ड होता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। दो monosaccharide आपस में किससे जुड़े रहते हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से, जो एक तरीके का क्या है, कोवलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। तो ये क्या है, कोवलेंट बॉन्ड होता है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, वाटर यहाँ से रिलीज हो गया था और दो monosaccharide आपस में जुड़ गए हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से, ठीक है। तो ये प्रोसेस होता है ओलिगोसेकेराइड में, आप इसको नोट कर सकते हो। नेक्स्ट है polysaccharide. पॉली यानी मैनी एंड सेकेराइड यानी कि शुगर, मतलब इसमें बहुत सारे शुगर प्रेजेंट रहते हैं। Formed by more than ten unit of monosaccharide, इसके अंदर ten more than ten unit of monosaccharide present रहती है। टू टू टेन किसमें प्रेजेंट थी? ओलिगोसेकेराइड में, जो हमने अभी डिस्कस किया था। और मोर देन टेन जो प्रेजेंट रहती है वो किसके अंदर प्रेजेंट रहती है? polysaccharide के अंदर, ठीक है। जो polysaccharide होते हैं वो स्वीटलेस होते हैं, यानी कि इसमें कोई मिठास नहीं होती है और इनसोल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर, ठीक है। monosaccharide और oligosaccharides दोनों ही क्या है, आ, हम बोल सकते हैं स्वीट होते हैं टेस्ट में और सोल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर, लेकिन polysaccharide सोल्यूबल नहीं होते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे monosaccharide आपस में जुड़ते जाएंगे वाटर जो है रिलीज होता जाएगा, ठीक है, यानी उसमें पोलरिटी कम होती जाएगी और वो इनसोल्यूबल होते चले जाएंगे वाटर में, वाटर में सोल्यूबल नहीं होंगे। They act as storage and structural molecule, ठीक है। तो ये एक तरीके से स्टोरेज और स्ट्रक्चरल मॉलिक्यूल की तरह काम करते हैं, जैसे कि स्टार्च, ग्लाइकोजन। स्टार्च किस में प्रेजेंट रहता है? प्लांट्स में। ग्लाइकोजन कहाँ प्रेजेंट रहता है? एनिमल्स में, ठीक है। तो एक तरीके से स्टोरेज होता है, ठीक है। ग्लूकोज हमारा जो है स्टोर हो होके रह जाता है कहाँ पे? लीवर के अंदर। जब भी हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है वो फर्दर ब्रेकडाउन होता है उसका और हमें एनर्जी मिलती है। उसी तरीके से काइटिन, सेलुलोज और पेक्टिन एटसेट्रा, ये सब क्या है? स्ट्रक्चरल मॉलिक्यूल है। और स्टोरेज मॉलिक्यूल क्या है? स्टार्च, ग्लाइकोजन, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं फंक्शंस ऑफ carbohydrate. अगर हम carbohydrate के फंक्शन के बारे में बात करें तो जो चीफ फंक्शन होता है carbohydrate का वो क्या है? ये सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है। हमें एनर्जी कहाँ से मिलती है? carbohydrate से, ठीक है। तो ये सोर्स ऑफ एनर्जी है और एक तरीके से स्टोरेज मॉलिक्यूल, यानी कि अभी हमने पढ़ा कि स्टार्च और ग्लाइकोजन, स्टार्च प्लांट्स में और ग्लाइकोजन एनिमल में, ठीक है। तो एक तरीके से स्टोरेज मॉलिक्यूल का भी काम करता है और जब भी हमें एनर्जी की रिक्वायर होती है, रिक्वायरमेंट होती है, फर्दर इनका ब्रेकडाउन हो जाता है और प्लांट्स और एनिमल्स को जो है एनर्जी मिलती है। Next, structure and building molecule. जैसे अभी हमने बात करी काइटिन, सेलुलोज एंड पेक्टिन की। सेलुलोज हमें अभी जो हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया था, जो सेल वॉल होती है वो किससे बनती है? सेलुलोज उसमें प्रेजेंट रहता है, ठीक है। तो एक तरीके से हम बोल सकते हैं स्ट्रक्चरल और बिल्डिंग मॉलिक्यूल भी होता है, ठीक है। तो ओवरऑल इसमें हमने डिस्कस किया है carbohydrate के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रोटीन के बारे में। तो इस वीडियो में इतना इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next one.